शुक्रेव जी कहते है राजन पल पल में आयू नश्ट हो रही है एक-एक स्वास के साथ मनुष्य मृत्यू के ओर आगे बढ़ रहा है ये जीवन कैसा है फुटे हुए घड़े में भरा हुआ पानी फुटा हुआ घड़ा हो उसमें पानी भरो तो पानी भरेंगे तब से निकलने लग जाएगा उसी प्रकार से जन्म के साथ ही एक-एक स्वास के साथ मनुष्य मृत्यू की ओर आगे बढ़ रहा है और अपनी आयू को ऐसे ही व्यर्थ बीतते हुए देख रहा है इस उक्षण भंगूर जीवन में भगवद युक्त होने के प्रेक्षित तीन साजन है एक श्रवन दूसरा स्मरण और तीसरा किर्टन श्रवन करो तो श्रधा पुर्वक शास्त्रों में कही गई बातों को स्विकार नाम उसका नाम श्रधा स्मरण ऐसा करो के संसार का विस्मरण हो जाए शुक्देव जी कहते है राजन जिसके मृत्यू नज्दिक हो उस धीर पुरुष को घर छोड़ कर किसी तिर्थ में जाकर वास करना चाहिए एकांत में वास करें यानि जो घर में भजन सेवा ससन की अनुकुलता नहों तो इसे घर का त्याग करना चाहिए एकांत में वास करना चाहिए पर जो मन से वासनाएं छूटी नहों और घर का त्याग करें तो वो तिर्थ में जाने का कोई मतलब नहीं है गर छोड़ के बण में वासिकियो रही ही नहीं। पंचकेस बढ़ा जूनी तपइ सत' भोग। हरी को दियो ही नहीं। सत संग रंग। गुमाई दियो। सत नाम। हरी को लियो रही, कहे दास सतार सुमझरे मना तुने प्रेमप आला पियो ही नहीं। तो जो मन से वासनाओं का त्याग नहों तो तिर्श में जाने का कोई मतलब नहीं है एकांत का कोई मतलब नहीं है एकांत यानि क्या अपनी मन और इंद्रियों को एक में अंत कर देना उसका नाम है एकांत एक में लगा देना और एक यानि कौन एको ब्रह्मह दृतियो नास्ति सर्वखलो इदम ब्रह्मह एक केवल ये भगवान ही ये जगत में रूप नाम विभे देना कि सिद्धांत से विचरण करते हैं तो उस एक ब्रह्म में अपने मन और इंद्रियों को लगा देना उसका नाम एकांत अब एकांत को साधने के लिए उसके दो साधन बताए एकांत सिद्ध कैसे हो तो दो साधन एक संत का संग गुरू जनों का संग और दूसरा आसन पर विजय जितासनो जितस्वासो जितसंगो जितेंद्रिया पूले भगवतो रूपे मनह संधार ये द्विया तो एकांत सिद्ध करने के लिए एक संत का संग और आसन पर विजय जितासनो जितस्वासो आम मने वह के रहे है तो मन्ने स्थिर करवा माटे शुगदेव जी अश्टांग योग द्वारा मन्ने स्थिर करवा नो एक विशिष्ट प्रकार बतावियो जितासनो एक आसन उपर वधारे वारे वेस्वू जितासनो जितसंगो एक आसन पर वेसिने पच्छी जितस्वासो प्राणायाम नो प्रकार बतावियो तो अश्टांग योगमानो यम नियम ने पच्छी तुरी जो आसन जितासनो नी बात करिये लासन उपर वेसिए तो शरीर स्थिर थाए तो मन पन स्थिर बने ले एक आसन उपर वधारे वार वेस्वू जिट्ली बनी शके सवारे वेला उठीने विजिट्टु बने भगवद नाम लिए पाठ करिए इना थी मन स्थिर थाए आटला कल्ला का एक आसन उपर बेसु आटला तमें बेसु जत्राण शाहत राण चार कल्ला का आए बो मोटी वाच्छे हां आसन पर एक आसन पर वधारे वार बेस्वाति मन स्थिर बने जाए जो आसन ने प्राणायाम द्वारा रजोगुण ना कायने तो पन जो मन भ्रमन करतु होए स्थिर नव बने तो पजी धारणा द्वारा मन ने काग्र करवू जोई जोई धारणा एटले मन अने इंद्रियोंने धेमा लगाडवानों प्रेयास प्राणायाम द्वारा इंद्रियोंने वश करी भगवानना सगोन सरूपमा बुद्धी द्वारा मन ने धारण करवू मन थी धारण करवू एन नम धारणा धारणा बे प्रकार नी एक स्थूल धारणा एक सुक्ष्म धारणा स्थूल धारना एटले जगतने जगदीशना रूपमा जोऊ अगनी देव ए नारायननों मुग छे वादड़ो ए भगवानना केश छे सूर्य ए भगवाननी आको छे समुद्र ए भगवाननों उदर छे नदियो भगवाननी नाडियो छे व्रुक्ष ए भगवानना रुवाटा छे दिशाओ भगवानना कान छे चंद्रमा ए भगवाननों मन छे सूर्य भगवाननी आको छे ब्रामान ए भगवाननों मस्तक शत्रिय भुजा वैश उरू अने शुद्र ए चरण छे भू भुवा स्वह महा जना तपह सत्य आसात स्वर्ग अने अतल वितल सुतल रसातल तलातल महाताल पाताल आसात पाताल तो पाताल ए भगवाननों चरण अने त्याथी लईने सत्य लोग ए भगवाननों मस्तक शे आम चवद लोग भगवानना अंगो मां समायलू छे आ थाई स्थूल धारणा अपने भगवान नी मुर्ति माज भगवान ने जोईए लेकिन आ जगत जगदीशन रूप छे आ एक स्थूल धारणा थाई भगवान थी जुदू ओईयां कहीं न थी जगत ने जगदीशती अलग करशो तो जगत मा विकार आउस है जेम शरीर माती आत्मा निकड़ी जाए तो पची ये शरीर ये मुर्दू कहला है पची ये मुर्दाने घरमा वदार है राखिये नहीं पची गंधाव है तो जब जगत को जगदीश से अलग मानेंगे तो जगत में विकार आएगा तो जगत को जगदीश के रूप में देखना ये हुआ सूल धारणा और अन्ये सुक्ष्म धारणा के अनामिकाती अंगुष्ठ जेटला सुन्दर बाल कृष्ण ने ये सुरूप ने रदेमा पधरावू रदेमा येमना सुरूप न विचार करवू येमनी सेवा करवी ये सुक्ष्म धारणा थाई अवधा अश्टांग योग थी भगवद प्राप्तिनों एक विशिष्ट प्रकार चे पन बहुँ क्लिष्ट कठीन चे कारण के यम जे अश्टांग योगमानों पहलो आसा नियम ए यमने केडवाना एना पाचा पाँच साधनों छे सत्य अहिंसा असते येटल बेमानी न करवू अ これ can चरिय अश्टांग योगमानों बीजो आसन बीजो योग नियम ए नियमने साधवाना पाचा पाच नियम शोच संतोष स्वाध्याई इश्वर प्राध्याई तप त्यारे नियम सिद्ध था शुकदेव जी ये अश्टांग योगनों बंणन करियो पछी भगवानना सुक्ष्म रूपोनों ज्यान करावियो भिन भिन कामनाओने पूर्ण करवा माटे भिन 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 देवोनी उपासनाना प्रकार बताव्या परिक्षित जी पूछियो के भगवान आ सुष्टिनों सर सर्जन पालन कई रीते करे छे जहां सुष्टि सर्जन निवात आवितारे शुकदेव जी ने स्मरण थयो क्या स्रुष्टिना इनों सर्जन करवावाड़ा ये भगवान स्री कृष्ण इमनु में स्मरण एटले में मंगलाचरण को कर्यों जी नहीं करण के कथा ना नियम मां कथा न वह नियम होई कर न पहला मंगलाचरण करवाथी जे वक्ता आने श्रोता ना मन जे बाहार भटकता होई छे ये मन स्थिर बने छे ये लिए आग्रह राखवो वेश्ण वो कर प्रारंब थती होईनी पहला जावी ने आपड़े कोता ना आस फिर थाएं अवे आयां शुग्देव जी ने एनी जरूर न थी कारण के एमनु उमन तो पेला थी जिस्थिर छे पन कथानी मर्यादाने ध्यानमा रागता शुग्देव जी महराजे मंगलाचरण कर्यू एमना जे दिख्षा गुरू छे एमनु स्मर्ण कर्यू नमु नमस्ते सब्रुषभाय सात्वतां विदूर काष्ठाय मुभूकु योगिना निरस्त साम्यां दिशये नराग्रसा स्वधामनी ब्रह्म्रम्म निरन्स्यते तमां आश्लोक मा राधासा शब्द आवियो संकेत मा राधा शब्द आई आवियो इमना दिख्षा गुरू छे करण क्या शुक्देव जी जारे लिलामा शुक्रुप माहता त्यारे राधा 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 नू स्मर्ण करता रहता त्यारे राधा जी दर्शन आप्याने क शुक्र राध्य राध्य मावद क्रिष्ण क्रिष्ण वद क्रिष्ण नामने दिख्षा शुक्रेयु जीने राधाजी आपी छे एकले राधाजी यहमना गुरु छे अहिसे भी मर्या दाओ शास्त्रनी रही छे कि घुरुना मोठा पुत्रनु पतीनु वदारे नाम नर लेवाएए जने बहु वदारे प्रेम करता हो यह इनु वदारे नाम न लेवू चुई आप प्रेमनी एक वात चे आणकर जेनु नाम चे अस्ती छे जेना नाम नी इनु नाम मती पन जशे, तो प्रेमी नहीं चाहे के येना प्रेमी नाम मते, वह अधार नाम नती लेखा, एवो एक भाव पन रहे लो छे, ये जु सभा माँ शुक्देव जी ये परासर मुनी ने जोया, एमना पिता व्यास जी ने जोया, व्यास जी द्वारा एमने भागवत यन मुखाम बुरु हासवां व्यास जिन वंदन कर्यों अन्य स्रुष्टी सर्जन नो इतिहास कहें विराध पुरुष जैनी नाभी मां थी कमल प्रगट थेयो कमल मां थी ब्रह्माजी प्रगट थेया ब्रह्मा जी प्रगट थया, चारे दिशाओं मा जोवा लागया, एकले चतरमुख थया विचारवा लागया मारो जन्म क्या थी थयो, हुँ क्या थी आवेो बधी जी गया दूर दूर एमने पाणी पाणी देखाए हो, बीजु कहीं देखाए हो उन्हें ये कमल मा थी निकड़ा था, कमल नी नाल मा गया, अन्त सुधी पन इन्हों कोई अन्त नो आवेो ए जो समय ब्रह्मा जी ने बे शब्द समडाना तप तप इमने लागयों के जेने मने प्रगट करया थे, इमने आग्या थे के हुँ तप करू पछी प्रह्मा जीए, एक हजारों वर्षि सुधी तप करू और तपना फर्ल सरूब भगवा ने ने दर्शन आपया ने दर्शन आपया ने वज़ि भगवा ने आग्या करी के हुए आप सृष्टीनू विस्तार करो, सर्जन करो प्रमा जिये करू प्रभु उस्रोष्टी नो विस्थार तो करू फिर एनी पहला मारी अंदर कहीं कि योग्यता हो वी जो ये सुथी पेला प्रभु मने आपना अउतारों नो ग्यान कराओ पराओ ग्यान बीजी वस्तु ब्रह्मा जी ये प्रभुती मांगी क्रिडा ग्यान के जे मकडी पोताना मोडा माती लाड काड़े येनों जाडों बनावे ये माई विचरण करने पाछा ये जालाने पोताना मोडा मा येने पी जाए थाई जाए आपज आपना माती आश्रुष्टी नू सर्जन थाई छे आपज आमा विचरण करो छो नाश्रुष्टी नू लए पाछा आपमा थाई छे तो आ लिदा आप कई रीते करो छो त्रीजी वस्तू ब्रह्मा जी हे कही रभु क्रीडा अग्यान के जे कारज आप मने सेंपो छो ये नाथी अतरिक दमारी बुद्धि नु जाल चोथी वस्तु ब्रह्मा जी ये मांगी गरवा भाव आठलू मोटू ब्रहु सुष्टी सर्जन ने आप मने आज्या करो छो ये सर्जन करया पची क्या आक मारी अंदर अहमकार आवी गयो तो तो मारी अंदर प्रहु अहम ना आवे पची प्रभुए आज्या करे के सुखी पेला तमें मारी बनाएली सुष्टी ना दर्शन करो तो तमने तमारी बनाएली सुष्टी उपर हंकार नहीं आवे भगवा ने इमने पोता ना गौलोक धाम ना दर्शन करावया अने ए गौलोक मा प्रभु स्वामनी जी ठाकोर जी बनने युगल जोड़ी हिंडोडा मा जूली रहा छे एवा दर्शन ब्रह्मा जी ने थया अने ए दर्शन करी ने ब्रमा जी कहा प्रभु मूं धारूतोय आपना जी विया सुरश्टि आपना जी वा गौलोक धामना दर्शन था है आहूं चाहू तोय आवो धाम हूं न बनावी शक्त अने पची जे ब्रह्माजी ने बीजी जिग्यासस आओं करवा माटे भगवाने चतुश लो का निते चाह प्रश लो की far के चाहर श्लोक भागवत tomorrow Iran कौ भार्सकनद आध्यायों 8 ros चार श्लोक नूँ जाखो विस्तार छे इमा वेदान्त नूग्यान भगवाने कराव्यों आउ थोड़ों समय ने ध्यान मरा किया चत श्लोकी भागवत नाप्रदर्शन करिये अह मेवास मेवाग्रे नान्यद्यात्सःत्परम् पश्चालदहं यदेटुच्चा योवशिश्यत्सृत्ट्परम् प्रुतर्थम् यत्रतियेत नप्रतियेत चात्मनी तज्विराजात्मनो माया यधा वासो यधात्मह यधा महंति भूता प्रविष्वन् प्रविष्टान्य प्रविष्टानी